हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Tellywood Hungama के इस नए वीडियो के अंदर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mohan chabiwala के एपिसोड दो के बारे में। जी हाँ, एपिसोड दो में हम देखते हैं कि काम वाली बाई जिसका नाम कांता होता है, वह सुबह अपने मालिक के घर झाड़ू पोछा लगाने के लिए आती है, लेकिन आज इसको यहाँ पर मकान की चाबी दिखाई नहीं देती। अभी वो अपने मालकिन के पास फ़ोन करती है और उसको चाबी के बारे में पूछती है तो उसकी मालकिन बोलती है कि आज गलती से चाबी हमारे पास रह गई है, तो एक काम कर, किसी चाबी वाले के पास जाकर उसकी दूसरी चाबी बनवा ले और घर अच्छी तरह से साफ कर देना, हम जल्दी आने की कोशिश करेंगे। काम वाली बाई इस मोहन चाबी वाले के पास जाती है और उसके मकान की डुप्लीकेट चाबी बनवाने के लिए बोलती है। अब ये मोहन चाबी वाला पहले से ही काफ़ी चालू टाइप का होता है और इस तरह की एक नहीं दो चाबी बना देता है, जिसमें से एक चाबी वो अपने पास रखता है और दूसरी वो उसको सौंप देता है और उसके बदले में वो तीन सौ रुपये ले लेता है। जी हाँ, और दूसरे दिन मोहन चाबी वाला मकान में चोरी करने के इरादे से उसके यहाँ घुसता है और ताला खोल के एंट्री मारता है। तो आज यहाँ पे उसकी लॉटरी लग जाती है क्योंकि घर में काफ़ी माल पानी होता है। अब दोस्तों यह माल पानी समेटने में इतना शुरू कर देता है, लेकिन अचानक से यहाँ पर घर की काम वाली आ जाती है और उसको देखकर वो सोफे के नीचे छिप जाता है। अब ये काम वाली अपने मकान मालिक की गैर हाजिरी में खुद घर की मालकिन बनकर मज़ा लेना शुरू कर देती है। वो काजू बादाम खाने लगती है और साथ में शराब का भी मज़ा उठाने लगती है। उसके बाद वह अपने मालकिन के महंगे वाले कपड़े पहन कर डांस करना भी शुरू कर देती है। थोड़ी देर बाद वो एक्साइट में उसका उल्लू चलाने का खिलौना जो होता है उससे पानी निकलना शुरू कर देती है। तो यहाँ पर मोहन चाय वाला उसको वीडियो अपने फ़ोन में बना लेता है। काम वाली को अपनी वेजिना में उंगली करते हुए देख मोहन चाबी वाले की भी पैंट नीचे से गीली हो जाती है और वह अपने नीचे वाले सामान को पकड़ लेता है। जैसे ही वह काम वाले की नज़र मोहन चाबी वाले पे पड़ती है तो वो चिल्ला उठती है और उसको बोलती है कि चाबी वाले तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम घर में कैसे आए, मुझको सब कुछ बता दो नहीं तो मैं पुलिस को बुला दूंगी। मोहन बोलता है कि तुम पुलिस को बुला लूँगी लेकिन मैं तुम्हारी मालकिन को सब कुछ बता दूंगा कि उनकी गैर हाजिरी में तुम क्या करती हो, क्योंकि मैंने मेरे फ़ोन के अंदर तुम्हारा वीडियो बना दिया है। और जैसे ही काम वाली बाई अपना गंदा वीडियो उसके फ़ोन के अंदर देखती है, उसको दिन में तारे नज़र आती है और वो बोलती है कि प्लीज़ तुम इस वीडियो को डिलीट कर दो, उसके बदले में तुम जो चाहते हो वो मैं तुमको देने के लिए तैयार हूँ। मोहन उसके बदले में एक लाख रुपए मांगता है और बोलता है साथ में मुझे तुम्हारे साथ मज़ा भी चाहिए। और उसके बाद ये एपिसोड समाप्त हो जाता है। ये एपिसोड आपने देखा कि नहीं वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और ऐसे ही वीडियो की अपडेट के लिए आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगा हुआ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे।